नमस्कार, मैं हूं जूली, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज से बच्चों को कोरोना टीकाकरण की हुई शुरुआत। पंचायत चुनाव के बाद अब निर्वाचन आयोग की नजर नगर निकाय पर। टीचर ट्रेनिंग का बदलेगा स्वरूप, अब बिहार के किसानों के घर तक पहुंचेगा जमीन का नक्शा। fariadi की डिमांड सुन मुख्यमंत्री के कान खड़े हो गए, कहा इतनी जमीन है कहां जो मिलेगी। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज से बच्चों को कोरोना का टीकाकरण की हुई शुरुआत। मुख्यमंत्री ने IGIMS से की अभियान की शुरुआत। आज से बिहार के 2801 टीकाकरण केंद्रों पर 15 से 18 साल के बच्चों को टीका लगाने का अभियान शुरू हो चुका है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज खुद IGIMS के परिसर में सुबह 10 बजे इस अभियान की शुरुआत की। स्वास्थ्य विभाग ने इस अभियान को सफल बनाने के लिए तमाम तैयारियां भी पूरी कर ली है। प्राइवेट स्कूलों में भी बच्चों को टीका लगाने के लिए मोबाइल वैन की व्यवस्था की गई है। इसके साथ साथ बच्चे अपने निजी स्वास्थ्य केंद्र में भी जाकर टीका लगवा सकते हैं। अगर पटना की बात करें तो यहाँ ऐसे सत्तासी टीकाकरण केंद्र बनाए गए हैं। किशोरों को टीकाकरण के लिए कल यानी रविवार से ही स्लॉट बुकिंग की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। अगर किसी ने अपना स्लॉट बुक नहीं करवाया है तो वो टीकाकरण केंद्र पर भी अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। पंचायत चुनाव के बाद अब निर्वाचन आयोग की नजर नगर निकाय पर, सभी जिलों से मांगी अहम जानकारी। बिहार में अब पंचायत चुनाव खत्म हो चुके हैं। गांव की सरकार बनने के बाद अब राज्य निर्वाचन आयोग ने शहरों में सरकार पर भी ध्यान देना शुरू कर दिया है। राज्य निर्वाचन आयोग ने सभी जिला अधिकारियों से पत्र लिखकर राज्य की कुल दो सौ बासठ नगर निकायों से संबंधित जानकारी तलब की है। आयोग ने इनमें से 19 को नगर निगम, नवासी को नगर परिषद और एक सौ चौवन नगर पंचायत क्षेत्र से संबंधित रिपोर्ट को शामिल करने का निर्देश दिया है। बता दें कि पिछले साल 12 नगर निकाय के क्षेत्र में विस्तार किया गया था, जिसके बाद पंचायत चुनाव के समय आयोग को 315 ग्राम पंचायतों के अस्तित्व को समाप्त कर नए सिरे से पंचायत आम चुनाव कराया था। इस वजह से दो सौ बासठ ग्राम पंचायतों का अस्तित्व पूरी तरीके से समाप्त हो गया था, जबकि तिरपन ग्राम पंचायत ऐसे थे जिनका स्थानीय नगर निकाय में विलय कर दिया गया था। अब सभी ग्राम पंचायत की पूरी रिपोर्ट राज्य निर्वाचन आयोग ने मांगी है ताकि उसके मुताबिक चुनाव की तैयारियों को पूरा किया जा सके। बिहार में एक बार फिर लुढ़का पारा, लोगों की बढ़ी मुश्किलें। राजधानी पटना समेत सभी जिलों में आज एक बार फिर से तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। हालांकि न्यूनतम तापमान में कोई भी बदलाव नहीं हुआ है।
कल राज्य के न्यूनतम तापमान 10 से 12 डिग्री सेल्सियस बना रहा, वहीं अधिकतम तापमान 4 से 5 डिग्री गिरावट देखने को मिली, जिसकी वजह से ये 17 से 19 डिग्री तक बना रहा। सबसे ज्यादा ठंड फारबिसगंज में दर्ज की गई, यहां का तापमान 8 डिग्री सेल्सियस रहा। मौसम केंद्र के आंकड़ों के मुताबिक सतह से डेढ़ किलोमीटर ऊपर तक पछुआ और उत्तर पछुआ हवा के प्रभाव की वजह से मौसम शुष्क बना रहेगा। अगले पांच दिनों तक राज्य में ठंड से निजात नहीं मिलेगी। आपको बता दें कि नए साल की शुरुआत के साथ ही राज्य में कड़ाके की ठंड ने भी दस्तक दे दी। बीते तीन दिनों से राज्य में कनकनी के साथ मौसम शुष्क बना हुआ है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो पछुआ हवा के कारण ठंड और बढ़ेगी और अगले चार दिन तक मौसम में कोई खास बदलाव नहीं होगा। टीचर ट्रेनिंग का बदलेगा स्वरूप, अब हर महीने होगी ग्रेडिंग। बिहार में शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए राज्य सरकार अब नए नए प्रयास कर रही है। इस सिलसिले में अब बिहार में टीचर ट्रेनिंग में भी कुछ बदलाव किए गए हैं। अब राज्य के सभी छियासठ टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में आपसी कंपटीशन किया जाएगा, जिसकी समीक्षा अब शुरू कर दी गई है। दिसंबर से ही अवलोकन आधारित संस्थागत फ्रेमवर्क के मुताबिक इन संस्थानों पर राज्य सरकार के शिक्षा विभाग के शोध प्रशिक्षण निदेशालय ने नजर रखनी शुरू कर दी है। हाल ही में प्रदर्शन के आधार पर इन संस्थानों की ग्रेडिंग भी जारी कर दी गई है। नई शिक्षा नीति के तहत टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के ऊपर कई जिम्मेदारियां होने वाली है। ऐसे में शिक्षा विभाग ने राज्य के सभी DIET BIET teacher training college में शैक्षणिक माहौल दुरुस्त करने के लिए हाल ही में मंत्रा फॉर चेंज के साथ करार किया है और इन संस्थानों के सभी छियासठ ट्रेनिंग कॉलेज को बेहतरी के लिए कार्य करना भी शुरू कर दिया है। कोरोना से लड़ने की तैयारी में जुटा स्वास्थ्य विभाग, IGIMS में शुरू हुई जीनोम सीक्वेंसिंग। पटना में कोरोना की रफ्तार लगातार तेज होती जा रही है। बीते 24 घंटों में 110 डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों समेत राजधानी में दो सौ उनतीस लोगों की टेस्ट रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। इसकी वजह से अब जिले में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर 634 हो गई है। इन बढ़ते मामलों को देखते हुए अब स्वास्थ्य विभाग ने पटना में ही जीनोम सीक्वेंसिंग कराने की तैयारी कर ली है। आज से IGIMS में जीनोम सीक्वेंसिंग शुरू कर दी गई है। इससे पहले राज्य में मिले संक्रमितों की जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए सैंपल को दिल्ली स्थित national centre for disease control भेजा जाता था, लेकिन अब पटना में ही ये सुविधा उपलब्ध होगी। स्वास्थ्य विभाग सचिव संजय ने बताया कि हाल ही में मुख्यमंत्री ने कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए एक समीक्षा बैठक की थी, जिसमें जीनोम सीक्वेंसिंग को लेकर के आदेश दिया गया था। fariadi की डिमांड सुन मुख्यमंत्री के कान खड़े हो गए। कहा, इतनी जमीन है कहां जो देंगे।
आज जनता दरबार में एक fariadi की गुहार सुनकर मुख्यमंत्री चौंक गए। दरअसल fariadi ने दिव्यांग सैनिक को पांच एकड़ जमीन देने की मांग की और कहा कि कंकड़बाग में एक फ्लैट भी दिलाया जाए। ये सुनकर मुख्यमंत्री के होश ही उड़ गए। उन्होंने कहा कि पांच एकड़ जमीन है कहां जो मिलेगी। दरअसल मुख्यमंत्री अलग-अलग विभागों से जुड़े फरियाद सुन रहे थे और इसी दौरान उनके पास एक fariadi ये शिकायत लेकर पहुंचा। बता दें कि मुख्यमंत्री महीने में तीन सोमवार राज्य के कोने-कोने से आए लोगों की शिकायत सुनते हैं और उनका निपटारा करते हैं। और इसी कड़ी में आज के जनता दरबार में भी लोगों ने अपनी शिकायत जनता दरबार में लेकर पहुंचे और मुख्यमंत्री ने उनका निपटारा किया। आज से खुल गया Patna high court, पास और आईडी दिखाकर ही मिलेगी एंट्री। क्रिसमस की छुट्टियों के बाद आज Patna high court की कार्रवाई एक बार फिर से शुरू हो जाएगी। इस बीच कोरोना के बढ़ते खतरे को देखते हुए अब हाई कोर्ट के परिसर में प्रवेश पर कुछ शर्तें रखी गई हैं। कोरोना के मद्देनजर कोर्ट में सोमवार से गुरुवार तक फिजिकल हियरिंग होगी, वहीं शुक्रवार को ऑनलाइन सुनवाई होगी। इसके अलावा हाईकोर्ट परिसर में प्रवेश पर प्रतिबंध रहेगा। हाईकोर्ट कर्मी को पहचान पत्र दिखाकर ही प्रवेश की अनुमति रहेगी, जबकि वकील ई पास पर ही प्रवेश कर सकेंगे। महानिबंधक की ओर से जारी नोटिस में कहा गया है कि वकीलों को हाईकोर्ट की ओर से जारी ई पास पर प्रवेश की अनुमति होगी। नोटिस में साफ किया गया है कि हाईकोर्ट के आदेश पर मुवक्किल तथा अधिकारी को स्पेशल पास पर प्रवेश करने दिया जाएगा। बता दें कि 25 दिसंबर से 2 जनवरी तक हाईकोर्ट में क्रिसमस और नए साल की छुट्टी थी और आज से एक बार फिर से कोर्ट में सुनवाई शुरू हो गई है। बिहार के मंत्री ShravanKumar का दावा, नए साल में महिलाओं को बनाएंगे आत्मनिर्भर। बिहार सरकार जीविका दीदियों के जरिए महिलाओं के सशक्तिकरण पर लगातार काम कर रही है। इसी बीच अब बिहार सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री ShravanKumar ने यह दावा किया है कि वो बिहार में जीविका को और आगे बढ़ाएंगे और बिहार के महिलाओं को नए साल में आत्मनिर्भर बनाएंगे। उन्होंने बताया कि अभी तक जीविका के माध्यम से बिहार में महिला समूह की सदस्य 1450 करोड़ रुपए की आय कर चुकी हैं। सरकार द्वारा 6126 करोड़ रुपए सामुदायिक निवेश निधि के रूप में जीविका को अनुदान दिया गया है। उसी तरह जीविका दीदियों को सरकार ने अभी तक 16,820 करोड़ तक का लोन भी दिलवाया है। दस लाख इकतीस हजार स्वयं सहायता समूह के तहत एक करोड़ सत्ताईस लाख परिवार जीविका से जुड़े हैं। इससे महिलाएं आत्मनिर्भर बन रही हैं। अब बिहार के किसानों के घर तक पहुंचेगा जमीन का नक्शा, सरकार ने शुरू की नई व्यवस्था। अब बिहार के किसानों को अपने जमीन का नक्शा पाने के लिए सरकारी कार्यालयों के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। बस ऑनलाइन ऑर्डर कर पेमेंट करना होगा और सरकार पोस्टमैन के जरिए आपके दरवाजे तक आपके जमीन का नक्शा पहुंचा देगी।
एक दिलचस्प बात यह भी है कि बिहार पहला ऐसा राज्य होगा जो कि इस तरह की सुविधा उपलब्ध करा, कराने जा रहा है। इसे लेकर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के ने तमाम तैयारियां भी कर ली हैं और जितनी भी तकनीकी गड़बड़ी थी उन्हें ठीक कर लिया गया है। अब बिहार में नहीं बनाए जाएंगे मिट्टी से ईंट, राज्य सरकार की तैयारी जारी। केंद्र सरकार के बाद अब बिहार सरकार भी मिट्टी से ईंट बनाए जाने पर रोक लगाने की तैयारी में जुट गई है। दरअसल केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्रालय ने एक अधिसूचना जारी की है, जिसके तहत कोयला आधारित बिजली संयंत्रों के चारों ओर 300 किलोमीटर में मिट्टी से ईंट नहीं बनाए जा सकेंगे। बिहार सरकार ने भी इसे लागू करने के बाद ताप बिजली घरों की स्थिति देखते हुए माना जा रहा है कि ये प्रतिबंध पूरे बिहार में लागू हो सकता है, यानी राज्य के अधिकतर हिस्सों में ईंट भट्टों को बंद करना पड़ सकता है। केवल फ्लाई ऐश यानी कि कोयला से चलने वाले ताप बिजली घरों से निकली राख से ही ईंट का उत्पादन अब राज्य में हो सकेगा। इसे लेकर बिहार सरकार की ओर से जल्द ही अधिसूचना जारी की जाएगी। इसके साथ ही वन एवं पर्यावरण नियमावली में बदलाव के अलावा ईंट भट्टों को जारी लाइसेंस में भी कुछ बदलाव किए जाएंगे। बिहार में अगले सप्ताह से शुरू होंगे इंटर के प्रैक्टिकल एग्जाम्स। मौलवी और फोकनिया की परीक्षा हो गई शुरू। सर्दियों की छुट्टियों के खत्म होने के साथ ही अब बिहार में परीक्षाओं का सीजन भी शुरू हो गया है। अगले सप्ताह से बिहार बोर्ड से इंटर करने वाले छात्रों के प्रैक्टिकल शुरू हो जाएंगे। ये परीक्षा 10 जनवरी से शुरू होगी और 20 जनवरी तक चलेगी। इसको लेकर बोर्ड की ओर से तैयारी शुरू कर दी गई है। बिहार बोर्ड की ओर से इंटर की प्रायोगिक परीक्षा छात्र अपने स्कूल में ही देंगे, लेकिन इसके लिए परीक्षा सामग्री बोर्ड की ओर से भेजी जाएगी। स्कूलों के हेडमास्टर को परीक्षा का केंद्राधीक्षक बनाया गया है। इधर बिहार राज्य मदरसा बोर्ड की ओर से मौलवी यानी कि इंटर और फोकनिया यानी कि दसवीं की परीक्षा आज से ही शुरू। इधर बिहार राज्य मदरसा बोर्ड की ओर से मौलवी यानी कि इंटर और फोकानिया यानी कि दसवीं की परीक्षा आज से ही शुरू हो गई है। ये परीक्षा तीन से आठ जनवरी तक होगी। मुख्यमंत्री के साथ मंच पर नहीं होंगे भाजपा और जदयू के पूर्व नेता। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस वक्त बिहार यात्रा पर है, जिसका नाम समाज सुधार अभियान रखा गया है। इस दौरान मुख्यमंत्री राज्य के अलग अलग जिलों में जाकर शराबबंदी, बाल विवाह और दहेज जैसे सामाजिक कुरीतियों के खिलाफ लोगों को जागरूक कर रहे हैं और साथ ही वो जीविका की दीदियों के साथ भी संवाद कर रहे हैं और समाज में एक सकारात्मक संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं।
इस सिलसिले में अब वो 4 जनवरी को औरंगाबाद में सभा करेंगे। इसको लेकर जिले में सारी तैयारियां की जा रही हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जीविका की महिलाओं से संवाद करेंगे और इसको लेकर पुलिस लाइन मैदान में बनाए गए मंच पर भाजपा एवं जदयू के पूर्व विधायक अथवा दल के कोई नेता नहीं बैठ सकेंगे। मंच पर मुख्यमंत्री के साथ नवनिर्वाचित सांसद और मंत्री ही बैठेंगे। इस बात की जानकारी औरंगाबाद के डीएम सौरभ जोरवाल ने मीडिया को दी। बिहार में इस साल राज्यसभा की पांच सीटों पर होगा चुनावी दंगल। Lalan singh और मीसा भारती को मिल सकता है मौका। बिहार में इस साल राज्यसभा की पांच सीटों पर चुनाव होने वाले हैं। जनता दल यूनाइटेड कोटे से केंद्र सरकार में मंत्री आरसीपी सिंह साल में आ, साल के जुलाई में राज्यसभा से रिटायर हो जाएंगे। वहीं जेडीयू के ही राज्यसभा सांसद किंग महेंद्र का हाल ही में निधन हुआ है। राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की बड़ी बेटी मीसा भारती की राज्यसभा की सदस्यता भी समाप्त होने वाली है। भारतीय जनता पार्टी के गोपाल नारायण सिंह और सतीश चंद्र दुबे की सीटें भी खाली हो रही हैं। तो कुल मिलाकर देखें तो राज्यसभा की पांच सीटों पर इस बार सियासत होने वाली है। अभी से ही 2024 और 2025 के चुनाव की तैयारी में जुटी जेडीयू। Lalan singh ने बना लिया है ब्लूप्रिंट। 2020 विधानसभा चुनाव में जेडीयू का प्रदर्शन काफी खराब रहा था और इस बात से जेडीयू भी अच्छी तरीके से वाकिफ है। यही वजह है कि अब पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ Lalan singh अभी से ही 2024 लोकसभा चुनाव और 2025 विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गए हैं। सौरव गांगुली ने धोनी की कामयाबी का क्रेडिट लेने से किया इनकार, कहा मैं बस अपना काम कर रहा था। इंडियन क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान और कैप्टन कूल के नाम से जाने जाने वाले महेंद्र सिंह धोनी ने 2004 में सौरव गांगुली की कप्तानी में क्रिकेट में एंट्री मारी और तब से उनके खेल की वजह से लोगों ने उन्हें काफी पसंद किया। इसके लिए सौरव गांगुली को भी क्रेडिट मिलता रहा है कि उन्होंने एक नए खिलाड़ी पर अपना भरोसा दिखाया और कहीं ना कहीं धोनी की कामयाबी में गांगुली का भी योगदान है। लेकिन अब गांगुली ने क्रेडिट लेने से इनकार कर दिया है। उनका कहना है कि ये सब धोनी के मेहनत का नतीजा है, वो बस अपना काम कर रहे थे। धोनी भारत के एक शानदार बल्लेबाज, विकेट कीपर और कप्तान है। वो इकलौते ऐसे कप्तान हैं जिन्होंने टीम इंडिया को तीनों आईसीसी ट्रॉफी जिताई है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर्स ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन भी यूजर का जवाब हमें अच्छा लगा है उनके नाम हैं श्याम कुमार, सौरभ गुप्ता, अश्विनी कुमार, मृत्युंजय कुमार, मदन कुमार सहनी, कृष्णनंदन शाह, राजीव कुमार, नीरज कुमार रॉय, रीना रीना, विनोद कुमार राज, आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहें और हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार बच्चों के टीकाकरण की पहल कोरोना के रोकथाम में मददगार साबित होगी या नहीं? आपको क्या लगता है, आप कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरीके की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।